सब्सक्राइब कीजिए टेकन और व्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेकनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज किस वीडियो में हम करेंगे अन्बॉक्सिंग मोबिस्टार एक्सवान नॉच की और हम आपको बताएंगे हमारा फर्स्ट इंप्रेशन इस फोन से तो यह है 3GB RAM 32GB स्टोरेज वाला मोबिस्टार एक्सवान नॉच और आज इस वीडियो में देखेंगे के इस बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है तो वीडियो को एंड तक देखेंगे पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमरे इंस्ट्रग्राम को फॉलो कर लीजिए तो यह है मोबिस्टार एक्सवान नॉच की बॉक्स और इस बॉक्स के ऊपर पहले आपको कुछ इंट्रेस्टिंग चीज़े दिखाई देगा एक है इसमें आता है 13MP AI Selfie Camera और इसके साथ आपको मिलता है 2200 रुपीज का जियो कैश बैक तो यह बॉक्स के पीछे आपको कु करने वह बने सबु offspring करने में किया मिलता है इसके आंतर पॉक्स के फि civsharajale घुक्यल उपाशल मिलता है अपको मिल जाता है कुछ पेपर वक्स के साथ एक सीलिकॉन tenants कर यह defenderवम उपूक्स के साथ इसका का रफी यूर्म लग रहा है और यह सॉफ्ट शलिका इस पीछे दिल आउटपुट है 5V at 1A, इसके साथ हमें मिलता है headphones जो है in-ear style headphone वैसे आजकल mostly phone के साथ हमें headphones नहीं मिलता है, पर MobiStar X1 notch के साथ आपको एक bundled in-ear style headphone मिल जाता है, इसके साथ आपको मिलता है data syncing और charging के लिए micro years report वाला cable और इसके साथ हमारा sim card ejector tool, तो यही है सब कुछ जो आपक box के अंदर और इन सब को side में रखके चले चाते हमारे phone में और इस plastic से phone को बाहर निकाल लेते है दोस्तों यह है हमारा gradient shine color variant वाला X1 notch जो दिखने में बहुत ही बड़िया लग रहा है वैसे इसमें आपको 3 color variants मिलता है gradient shine, sapphire blue और midnight black इसका जो glass finish body है उसमें यह multi colored bag काफी unique लग रहा है सामने के साइड यहां पर एक sticker लगा हुआ है जिसको यहां से उठा लेते है build quality काफी decent लग रहा है और पीछे के साइड यहां से sticker को भी उठा लेते है वैसे इस phone में मुझे सबसे बढ़िया जो चीज लगा है वो है इसका in hand feeling I mean one hand usage के लिए यह phone एकदम perfect है इन्वेस सामने यहां पर हमें मिलता है 5.7 inch की HD plus display जिसके उपर है एक notch और notch के नीचे हमें मिलता है proximity और light sensor के साथ earpiece और front facing 13 megapixel AI selfie camera यहां पर आपको curved edges दिखाए देगा क्यूंके सामने आपको मिलता है 2.5D curved glass एन्वेस पीछे के तरफ यह beautiful glossy design छोड़के हमें मिलता है 13 megapixel की rear camera camera के लवा यहां पर एक LED flash fingerprint scanner और ठीक उसके नीचे है mobistar का branding phone के साइड में हमें 3 color gradient वाला metal design देखने को मिलता है और उपर के साइड हमें मिलता है सिर्फ 3.5 mm headphone jack जहां नीचे हमें मिलता है primary microphone, speaker grill और micro USB port राइट साइड में है power button और volume keys जहां left में है हमारा SIM का tray जिसको अभी खोल के देख लेते है इसका setup Mobistar X1 notch में हमें मिलता है triple slot मतलब इसमें आपको मिल जाता है dual SIM slot के साथ dedicated SD card slot जो बहुत ही बढ़िया है even for 3 GB variant क्योंके इसमें हमें मिलता है 32 GB का internal storage और अगर आप 2 GB variant लेते तो आपको इसमें मिलता है 16 GB का storage तो एक micro SD slot काफी काम आएगा memory को expand करने के लिए वैसे इस phone में true voltage support है मतलब आप दो जियो SIM की वोल्टी को एक साथ यूज कर सकते है इस phone में तो ना phone को first time के लिए boot कर लेते और I hope के इसमें कुछ charge है और yes हमें मिल गया है haptic feedback और phone boot होना start हो गया है तो यह जब तक boot होके setup screen पे आता है तब तक हम quickly देख लेते Mobistar X1 की specifications दोस्तों Mobistar X1 notch में हमें मिलता है 5.7 inch की HD plus IPS LCD display जिसमें है notch design इसमें मिल जाता है Mediatek Helio A22 जो एक quad-core CPU है और उसके साथ 2 या फिर 3 GB का RAM options और 16 या फिर 32 GB का storage models camera के अगर बात करें तो पीछे के तरफ हमें मिलता है 13 MP की rear camera और सामने के तरफ है अगें 13 MP की front facing AI selfie camera इसमें आता है 3020 mh की battery और उसके साथ fingerprint scanner या फिर face unlocking का options और फोन बूट हो गया है और ना हम जल्दी से इसका initial setup कर लेते हैं तो हमने phone को setup कर लिया है और यहां पर हमें मिल जाता है stock android जैसा look यह stock android नहीं है इसका UI मुझे काफी smooth लग रहा है आपको by default कुछ pre-installed applications और games मिलता है फोन के साथ पर आप चाहे तो इसे uninstall भी कर सकते है अगें इसकी UI काफी quick and responsive है तो जल्दी से settings में about phone में जाके जैसे आप देख सकते कि out of the box हमें मिलता है android 8.1 audio तो यहां से back करके storage settings में जैसे आप देख सकते कि 32 GB में से आपको almost 25 GB free मिलता है out of the box फोन को setup करने की time हमने fingerprint scanner और face unlock को भी setup कर लिये थे तो उसे हम अभी check कर लेंगे तो यह जैसे आप देख सकते के fingerprint scanner जो है उसका responsiveness काफी quick है इसमें आपको कोई noticeable lag जैसा कुछ दिखाई नहीं देगा तो now face unlock को भी check कर लेता है तो यह जैसे आप देख सकते के face unlocking भी काफी quick and responsive है पर आपको face unlocking के लिए power button को एक बार प्रेस करके फिर unlock करना पड़ता है तो यह चले जाते camera app पे यहां पर बहुत सारे modes और filters का option हमें मिल जाता है जैसे आप देख सकते कि यहां से आप AI को toggle on-off कर सकते हैं आपको panorama HDR और manual mode का options मिल जाता है और night shots के लिए dedicated night mode आपको camera app में मिल जाता है video settings में आपको full HD video shoot करने का option मिलता है जिसके साथ है EIS मतलब electronic image stabilization तो X1 notch से आप smooth and steady video footage ले सकते हैं जल्दी से photo mode में जाके यहां से एक picture खीच लेते हैं जैसे आपने देखा शटल लैग एक दम ही नहीं है और यहां पर आप देख सकते photo बढ़िया आया है तो यह रहा कुछ pictures जो हमने ली है Mobistar X1 notch की camera से यूटिब में जाके हमरे चैनल में चले जाते हैं और चेक कर लेते हैं इसका audio और वीडियो क्वालिटी तो जैसे आपने देखा speakers की audio क्वालिटी काफी लाउड है और आपको इस डिस्प्ले में वीडियो देखने में बढ़िया लगया क्यूंके इसका डिस्प्ले क्वालिटी मेरे हिसाब से काफी डिसेंट है इसके साथ आपको जो टीप्यू केस मिलता है उसे यूज करने से फोन ज्यादा बल्की फिल नहीं होगा क्योंके यह काफी धिन है और ग्लास बैक में फिंगर पेंट या फिर डैमजस से फोन को सेफ करने के लिए आपको यह टीप्यू केस शायद यूज करना भी पर सकता है तो यही था अन्बॉक्सिंग MobiStar X1 notch की और मेरा फिर्स्ट इंप्रेशन इस फोन से बहुत ही अच्छा है फोन ज्यादा लाइट वेट या फिर हेवी वेट जैसा नहीं है क्योंके मेरी सबसे वेट बैलंस एकदम परफेक्ट है और वान हैंड यूज के लिए यह फोन मुझे बढ़िया लगा है मेराम 32GB स्टोरेज मॉडल का प्राइस है 9,499 और यह आपको अवेलेबल मिलेगा ओफलाइन स्टोर में तो आपको क्या लगता है मोबिस्टार X1 notch के बारे में हमें जरूर बताए कमेंस में और यह आई ताच का वीडियो गर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ल वीडियो में